प्रश्न एक, भाग कीजिए। तो प्रश्न एक का पहला है चार दशमलव दो पाँच को दो से भाग करना है, तो चार दशमलव दो पाँच भागा दो लिख लेंगे। क्या कह रहा है प्रश्न में? तो प्रश्न में कह रहा है चार दशमलव दो पाँच को दो से भाग देना है। चार दशमलव दो पाँच को किससे भाग देना है? दो से। तो चार दशमलव दो पाँच भागा दो लिख लेंगे। तो यहाँ पे अब हम इसको इस तरह लिख सकते हैं, देखिए चार सौ पच्चीस बटा सौ भागा है तो गुना का चिन्ह देंगे तो दो का व्युत्क्रम यानी एक बटा दो हो जाएगा। इस तरह हम इसको लिख सकते हैं। तो चार सौ पच्चीस बटा सौ हो जाएगा, क्योंकि दशमलव के बाद दो अंक है तो दशमलव हटाएंगे तो एक पे दो शून्य देंगे। पाँच से काटेंगे बीस पच्चीस सौ, पाँच से काटेंगे पच्चीस अठी चालीस, दो इधर गया तो पच्चीस हो गया, पच पच्चीस पच्चीस, तो पचासी बटा बीस गुना एक बटा दो आ गया। अब क्या करेंगे, फिर पाँच से काटेंगे, पाँच चौक बीस, सत्रह पचे पचासी, सत्रह पचे पचासी, तो कितना आ गया? तो ये आ गया सत्रह बटा, देखिए सत्रह गुना एक सत्रह और चार दूना आठ, यानी सत्रह बटा आठ आ गया। कितना आ गया? सत्रह बटा आठ। तो सबसे पहले हम इस तरह से इसको कर लेंगे। अब सत्रह को आठ से भाग देंगे, तो सत्रह को आठ से भाग देंगे तो देखिए आठ दूना सोलह, आठ दूना सोलह, सत्रह है तो एक बचेगा शेष, तो एक तो आठ से लगेगा नहीं तो दशमलव देंगे तो दस हो जाएगा, यानी तो दस हो जाएगा तो आठ गुना एक आठ, दो बचेगा तो बीस हो जाएगा, तो आठ दूना सोलह, फिर चार बचेगा तो चालीस हो जाएगा, तो आठ पचे चालीस, यानी दो दशमलव एक दो पाँच इसका उत्तर होगा, दो दशमलव एक दो पाँच। तो सत्रह को आठ से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा? दो दशमलव एक दो पाँच। तो देखिए आप यहाँ पे हम भाग दे करके भी देखा बता देते हैं आठ से सत्रह को, तो आठ दूना सोलह, सत्रह में से सोलह गया तो एक, अब एक तो लगेगा नहीं तो दशमलव देंगे तो दस हो जाएगा, तो आठ गुना एक आठ, दस में से आठ गया दो, दो लगेगा नहीं तो दशमलव हम दे चुके हैं तो एक शून्य दे सकते हैं, तो आठ दूना सोलह, दस में से छः गया चार, चार तो लगेगा नहीं तो एक शून्य दे सकते हैं, तो आठ पचे चालीस। तो इस तरह इसको हल करेंगे।
तो इसका उत्तर आ जाएगा दो दशमलव एक दो पाँच, दो दशमलव एक दो पाँच। तो इस तरह से इसको हल करेंगे। दूसरा दूसरा प्रश्न है शून्य दशमलव दो पाँच को किससे भाग देना है? तो शून्य दशमलव पाँच से भाग देना है, यानी शून्य दशमलव दो पाँच को शून्य दशमलव पाँच से भाग देना है। तो शून्य दशमलव दो पाँच को हम लिख सकते हैं पच्चीस बटा सौ। शून्य दशमलव दो पाँच को क्या लिख सकते हैं? पच्चीस बटा सौ भागा शून्य दशमलव पाँच को हम लिख सकते हैं पाँच बटा दस। दशमलव हटाएंगे तो दशमलव के बाद दो अंक है यहाँ पे, तो एक पे दो शून्य देंगे बटा में, यहाँ पे दशमलव के बाद एक अंक है तो बटा में एक पे एक शून्य देंगे, तो पच्चीस बटा सौ भागा पाँच बटा दस, तो हो जाएगा पच्चीस बटा सौ। भागा का चिन्ह को हटा करके गुना का चिन्ह देंगे तो क्या हो जाएगा, इसका व्युत्क्रम लिखना होगा, यानी पाँच बटा दस का व्युत्क्रम हो जाएगा दस बटा पाँच। पाँच बटा दस का व्युत्क्रम क्या हो जाएगा, दस बटा पाँच। अब देखिए पाँच से पाँच पच्चीस कट गया, पाँच पच्चे पच्चीस, पाँच पच्चे पच्चीस, एक शून्य से एक शून्य काट दिए, कितना बचा, तो पाँच बटा दस बच गया। देखिए पाँच गुना एक पाँच और यहाँ पे दस बच गया, यानी पाँच बटा दस। तो पाँच को दस से भाग देंगे तो आ जाएगा शून्य दशमलव पाँच। ये कैसे होगा, देखिए एक पे एक शून्य है, या इसका मतलब हुआ कि दशमलव के बाद एक अंक होना चाहिए, तो पाँच के पहले दशमलव दे देंगे, ठीक है। तो पाँच को दस से भाग देंगे तो क्या आ जाएगा, शून्य दशमलव पाँच। नहीं तो इसको ऐसे भी कर सकते हैं, देखिए पाँच से दस कट जाएगा दो बार में तो कितना आएगा, एक बटा दो। तो एक को दो से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, शून्य दशमलव पाँच। एक को दो से भाग देंगे तो शून्य दशमलव पाँच भी आ जाएगा, तो उससे भी वैसे भी कर सकते हैं, नहीं तो बस पाँच को दस से भाग देने पे क्या आ जाएगा, शून्य दशमलव पाँच। तीसरा तीसरा प्रश्न है सत्रह दशमलव पाँच को किससे भाग देना है, तीन दशमलव पाँच से। तीन दशमलव पाँच से सत्रह दशमलव पाँच को तीन दशमलव पाँच से भाग देना है, तो सत्रह दशमलव पाँच को हम लिख सकते हैं एक सौ पचहत्तर बटा दस।
भागा पैंतीस, ये तीन दशमलव पाँच को हम लिख सकते हैं पैंतीस बटा दस। ये कैसे हो गया? तो दशमलव के बाद एक अंक है तो एक पे एक शून्य देंगे, यहाँ भी दशमलव के बाद एक अंक है तो एक पे एक शून्य देंगे, तो एक सौ पचहत्तर बटा दस भागा पैंतीस बटा दस हो गया। तो लिख लेंगे एक सौ पचहत्तर बटा दस, तो भागा का चिन्ह है तो गुना का चिन्ह देंगे तो क्या हो जाएगा, पैंतीस बटा दस का व्युत्क्रम यानी दस बटा पैंतीस, क्या हो जाएगा, दस बटा पैंतीस। तो भाग का चिन्ह है यहाँ पे तो गुना का चिन्ह जब हम देंगे तो पैंतीस बटा दस का व्युत्क्रम यानी दस बटा पैंतीस लिखना होगा। अब दस से दस तो कट गया, दस से दस कट गया है। अब देखिए पाँच से काट देंगे, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच से इसको काटेंगे, पाँच तिया पंद्रह, दो इधर गया पच्चीस हो गया, पच पचे पच्चीस, ठीक है। तो पाँच सत्ते पैंतीस कट गया, पैंतीस पचे एक सौ पचहत्तर कट गया, यानी पाँच से एक सौ पचहत्तर पैंतीस बार में कट गया। सात से पैंतीस कितना बार में कट जाएगा, सात पचे पैंतीस, यानी इसका उत्तर आ गया पाँच। इसका उत्तर क्या आएगा, पाँच। तो सत्रह दशमलव पाँच को तीन दशमलव पाँच से भाग देंगे तो आ जाएगा इसका उत्तर पाँच। प्रश्न चार, तो प्रश्न चार है एक दशमलव सात पाँच को किससे भाग देना है, एक दशमलव सात पाँच को तीन दशमलव पाँच से भाग देना है। एक दशमलव सात पाँच को किससे भाग देना है, तीन दशमलव पाँच से। तो हम इसको लिख लेंगे एक सौ पचहत्तर बटा सौ भागा पैंतीस बटा दस। तो एक दशमलव सात पाँच को क्या लिख लेंगे, एक सौ पचहत्तर बटा सौ, और तीन दशमलव पाँच को लिख लेंगे पैंतीस बटा दस। तो एक सौ पचहत्तर बटा सौ भाग का चिन्ह हटा करके गुना का चिन्ह जब देंगे तो क्या हो जाएगा, दस बटा पैंतीस। क्या हो जाएगा, दस बटा पैंतीस, यानी पैंतीस बटा दस का व्युत्क्रम दस बटा पैंतीस लिख लेंगे, गुना का चिन्ह देंगे तो तो एक शून्य से एक शून्य कट गया और पैंतीस पचे एक सौ पचहत्तर होता है, पैंतीस पचे एक सौ पचहत्तर होता है। तो कितना आ गया, आ गया यहाँ पे पाँच बटा दस। कितना आ गया, पाँच बटा दस। अब देखिए पाँच को दस से भाग देंगे तो आ जाएगा शून्य दशमलव पाँच। कैसे? तो एक पे एक शून्य है, देखिए बटा में क्या है, एक पे एक शून्य है, यानी दशमलव के बाद एक अंक होना चाहिए। तो यहाँ पे सिर्फ पाँच है, यानी पाँच के पहले दशमलव दे देंगे, क्योंकि दशमलव के बाद एक अंक होना चाहिए, क्योंकि एक पे एक शून्य से भाग दे रहे हैं। तो पाँच को दस से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, शून्य दशमलव पाँच। पांचवा प्रश्न, तो पांचवा प्रश्न है शून्य दशमलव एक सात पाँच को किससे भाग देना है? तो तीन दशमलव पाँच से भाग देना है। शून्य दशमलव एक सात पाँच को तीन दशमलव पाँच से भाग देना है। तो इसको हम लिख लेंगे एक सौ पचहत्तर बटा एक हज़ार भागा पैंतीस बटा दस। तो ये कैसे हो गया? तो यहाँ पे दशमलव के बाद तीन अंक है, देखिए एक दो तीन, दशमलव के बाद तीन अंक है, तो दशमलव हटाएंगे तो एक पे तीन शून्य देंगे बटा में, यानी एक सौ पचहत्तर बटा एक हज़ार हो गया, भागा तीन दशमलव पाँच है, यानी दशमलव के बाद एक अंक है, तो बटा में एक पे एक शून्य देंगे, यानी तीन दशमलव पाँच क्या हो गया, पैंतीस बटा दस। शून्य दशमलव एक सात पाँच क्या हो गया, एक सौ पचहत्तर बटा एक हज़ार। तो हो जाएगा एक सौ पचहत्तर बटा एक हज़ार भागा है, तो भागा का चिन्ह हटा करके गुना का चिन्ह देंगे तो पैंतीस बटा दस का व्युत्क्रम यानी दस बटा पैंतीस हो जाएगा। तो पैंतीस पचे एक सौ पचहत्तर होता है, पैंतीस पचे एक सौ पचहत्तर, तो पाँच बार में काट लेंगे, एक शून्य से एक शून्य काट लेंगे, कितना आ गया पाँच बटा सौ, पाँच बटा सौ। अब देखिए पाँच को सौ से भाग देंगे तो आ जाएगा शून्य दशमलव शून्य पाँच। ये कैसे हो गया? तो एक पे दो शून्य है, सौ से भाग दे रहे हैं यानी एक पे दो शून्य है, तो दशमलव के बाद दो अंक होना चाहिए, तो पाँच तो है, तो पाँच के पहले एक शून्य लगा देंगे, फिर दशमलव दे देंगे, और दशमलव के पहले शून्य दिया जाता है, ठीक है। तो पाँच को सौ से भाग देंगे तो क्या आ जाएगा शून्य दशमलव शून्य पाँच, यानी एक पे दो शून्य है तो दशमलव के बाद दो अंक होना चाहिए, तो पाँच के पहले एक शून्य लगा करके उसके पहले एक दशमलव दे देंगे और दशमलव के पहले शून्य दिया जाता है, तो इसका उत्तर हो गया शून्य दशमलव शून्य पाँच।
प्रश्न छठा, तो छठा प्रश्न है शून्य दशमलव एक सात पाँच को किससे भाग देना है? तो पैंतीस से भाग देना है। शून्य दशमलव एक सात पाँच को पैंतीस से भाग देना है। तो इसको हम लिख लेंगे एक सौ पचहत्तर बटा एक हज़ार। भागा का चिन्ह है तो भागा का चिन्ह को हटा करके गुना का चिन्ह देंगे तो पैंतीस का व्युत्क्रम क्या हो जाएगा, एक बटा पैंतीस। ठीक है, तो यहाँ पे दशमलव के बाद तीन अंक है, एक दो तीन। देखिए दशमलव के बाद तीन अंक है तो दशमलव हटाएंगे तो बटा में एक पे तीन शून्य देंगे, यानी एक सौ पचहत्तर बटा एक हज़ार गुना। अब यहाँ भागा का चिन्ह है तो भागा का चिन्ह हटा करके गुना का चिन्ह देंगे तो पैंतीस का व्युत्क्रम यानी एक बटा पैंतीस हो जाएगा। तो पैंतीस पचे एक सौ पचहत्तर काट लेंगे, यानी कितना आ गया पाँच बटा एक हज़ार। कितना आ गया पाँच बटा एक हज़ार। तो पाँच को एक हज़ार से भाग दे देंगे तो कितना आ जाएगा, देखिए पाँच की पाँच को किससे भाग देना है, एक हज़ार से, यानी एक पे तीन शून्य है तो कितना शून्य है, एक पे तीन शून्य है, यानी दशमलव के बाद तीन अंक होना चाहिए। तो देखिए पाँच तो है पहले से, तो इस दो शून्य इसके पहले लगा लेंगे क्योंकि एक पे तीन शून्य से भाग देना है, यानी दशमलव के बाद तीन अंक होना चाहिए। तो पाँच के पहले दो शून्य लगा लेंगे, उसके बाद दशमलव दे देंगे, उसके बाद दशमलव के पहले शून्य दिया जाता है। तो इसका उत्तर आ गया शून्य दशमलव शून्य शून्य पाँच, शून्य दशमलव शून्य शून्य पाँच।